तो दोस्तों कैसे हो? आज काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट लाया हूँ Free Fire e sport community की। तो यार वीडियो को अभी से लाइक मार देना और आज का लाइक हम रखते हैं टू के लाइक्स। और आपको बहुत लास्ट वीडियो से कुछ बोल रहा हूँ बट यार आप कंप्लीट नहीं करते तो कर देना यार। तेईस तेईस हज़ार बंदे देखते हैं बट यार दो हज़ार लाइक नहीं हो सकते यार, कर दो। और बाकी सब्सक्राइब भी कर देना, ट्वेंटी सिक्स के करने। तो चलो यार वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज का सबसे पहला और बड़ी अपडेट रहने वाला है लिडोमा एशिया की तरफ से। तो लिडोमा एशिया का एक हंड्रेड यूएसडी डॉलर का टूर्नामेंट, तो यार ये बहुत बढ़िया टूर्नामेंट रहने वाला है क्योंकि यार ये फ्री होने वाला है और दूसरी चीज़ इसमें कोई भी इन्वाइटेड स्लॉट्स नहीं रहने वाले। तो सिंपली आपको डिस्क्रिप्शन में गूगल फॉर्म का लिंक दिया हूँ, उधर आपको क्लिक करना है। उधर बहुत ईजी है, फॉर्म भरना है। उस गूगल फॉर्म को आपका नंबर वगैरह भरना है, उसमें आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं है, नंबर टीम नेम वगैरह इन गेम नेम डालना है। और उसके बाद उनका जो लीडोमा का एडमिन होगा वो आपको व्हाट्सएप के थ्रू कांटेक्ट करेगा और बाकी आगे की प्रोसेस जो है वो समझा देगा। इसका रजिस्ट्रेशन होता है लेकिन वो आपको एडमिन समझाएगा कैसे क्या करना है। बहुत ईजी प्रोसेस है, ज़्यादा टाइम टेकिंग नहीं है और आप इजीली खेल सकते हो। बाकी यार ये बस यही टूर्नामेंट नहीं कराते, इनके ट्वेल्व डॉलर्स के डेली लॉबीज़ भी होते। तो यार ये टूर्नामेंट में रजिस्टर कर जाओ, फिर आपको पता चलेगा आगे की प्रोसेस क्या होने वाली है। उसके लिए आपको गूगल फॉर्म भरना पड़ेगा जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में। तो दोस्तों हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट रहने वाला है Aura Gaming की तरफ से। तो Aura Gaming ने एक स्टोरी डाली थी कुछ दिन पहले, super disappointed with Diwali squad cup result and winner list, right now I am busy with some personal problem but we will surely talk about this. तो एग्जैक्ट सीन ऐसा है कि बस Aura Gaming ही नहीं, बहुत सारे प्लेयर जो Diwali Squad Cup खेले वो उस रिजल्ट से डिसअपॉइंटेड है, क्योंकि यार जो टॉप की टीम है विनर टीमों में से एक, तो यार उसमें से एक प्लेयर जो पैनल सेल कर रहा था, ऐसा भी मतलब अपडेट न्यूज़ आ रहा है। और गरेना ने मेरे को I don't know कि उन्होंने मतलब ठीक से एक बार रिजल्ट को अच्छे से चेक किया क्या नहीं, मतलब टीम्स के एक्टिविटीज़ को चेक किया क्या नहीं, इसके ऊपर मेरे को आइडिया नहीं है। बट यार लोग इससे डिसअपॉइंटेड है रिजल्ट से, पता नहीं क्यों। क्या दोस्तों आपको भी लगता है कि यार रिजल्ट सच में फेयर नहीं है? कमेंट मेरे को बताना क्या सीन है एग्जैक्ट। तो दोस्तों हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट रहने वाला है जॉन्टी गेमिंग की तरफ से। तो जॉन्टी गेमिंग ने एक मैसेज डाला था, जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, लिविंग ओजी सून, और छोड़ रहा हूँ बस पहाड़ी में और जय साथ में ये I think Free Fire team पूरा लीव करेंगी, ओजी जल्दी पोस्ट देखने को मिलेगा, ऐसा उन्होंने कहा है कि ओजी का ऑफिशियल पोस्ट भी आपको फेयरवेल का शायद से जल्दी देखने को मिलेगा। बट यार उन्होंने कंफर्म कर दिया, मतलब यार वो तो ओजी छोड़ रहे तो पहाड़ी वगैरह और जय तो आपको पता है वो घर चला गया है, तो वो भी मतलब Free Fire अभी लास्ट टूर्नामेंट है उसका सीएस का, वो टूर्नामेंट वगैरह देखता बिकता है, बट यार ज़्यादा उसका भी कोई इंटरेस्ट नहीं। तो ओजी की टीम मतलब पूरी वाट लग गई है। अब सीन ऐसा हो गया है ना कि वो और भी छोड़ रहे हैं। तो दूसरी चीज़ यही है कि दोस्तों यार ओजी को भी मानना पड़ेगा यार, उन्होंने इतने दिन से एक टीम को संभाल के रखा यार, उसके लिए भी मतलब उनको सल्यूट बनता है, क्योंकि यार बैन होने के बाद भी इतने पीरियड तक उन्होंने किसी Free Fire टीम को रिलीज़ नहीं किया, इतने दिन तक संभाल के रखा, बट Free Fire वाले टूर्नामेंट नहीं ला रहे ना कुछ कर रहे, तो यार क्या ही कर सकते हैं हम पुन। छोड़ो, Free Fire वाले तो नहीं ला रहे, बट यार कोई और ला रहा है, वो भी लैंड टूर्नामेंट, वो भी सीएस का। कितना क्रेजी हो सकता है यार, मतलब ये चीज़ आप सोच सकते हो कितना क्रेजी। और इसको ज़्यादा टाइम बचा नहीं, ये फाइनली यार अनाउंस कर दिया है अपने स्टैन ऐप ने कि यार जो वो स्टैन फेस्ट कराने वाले उधर होने वाला है सीएस का लैंड टूर्नामेंट, जिसका प्राइस पूल होने वाला है फाइव लाख रुपीज़। और गाइज इसमें ज़्यादा टीम्स नहीं होने वाली, सीएस का ही होने वाला है, तो यार थोड़ी टीम्स होने वाली है। लेकिन आपको बताना चाहूँगा चार Invited Teams होंगी यार, उसमें से दो टीएचजी और एक टीम माफिया रहने वाली है। और दूसरा सीन रहने वाला है कि रॉक एंड आरडीएस के जो क्वालिफायर्स है, शायद से सीएस मैचेस के ही जो क्वालिफायर्स है उसमें से ही दो टीम्स और आएंगी, शायद से विनर और रनर अप ऐसा वो ले सकते हैं। और बची हुई चार टीम्स उनके ऐप से कुछ शायद से क्वालिफायर्स होंगे, उसमें से क्वालिफाई करके जो चार टीम्स आएंगी वो आएंगी। तो यार मतलब ये टूर्नामेंट काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। चलो कोई टूर्नामेंट नहीं हो रहा उससे अच्छा तो बढ़िया टूर्नामेंट करा रहे हैं। और वो शायद से ऐसा भी है कुछ ग्रैंड फाइनल के जो विनर होंगे उसको ट्रिप टू थाईलैंड, एक को ट्रिप टू गोवा, ऐसा भी सेकंड प्राइज रहने वाला है। तो यार काफ़ी बढ़िया माहौल रहने वाला है। बाकी आप क्या सोचते हो इस टूर्नामेंट के बारे में, कमेंट बताना। तो दोस्तों नेक्स्ट अपडेट, जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो वीडियो में, MS Dhoni यहाँ पे शूट कर रहे हुए और उनके शर्ट पे एक लोगो है गरेना का। तो इससे बोला जा रहा है कि यार एक गरेना का शूट है, Free Fire India का शूट है, ऐसा बोला जा रहा है। लेकिन एग्जैक्ट सीन क्या है मैं बताता हूँ। देखो ये जो शूट चल रहा है इसमें कुछ अपडेट्स ऐसे क्या आ रहे हैं, ये फेक वीडियो है, एडिटेड वीडियो है, ये कोई ओरिजिनल वीडियो नहीं है, ऐसा भी बोला जा रहा है। लेकिन मैंने मैंने वीडियो को अच्छे से देखा, मेरे को लगा नहीं कि ये एडिटेड वीडियो है। बाकी यार आप मेरे से अच्छे से जानते हैं ये सारी चीज़ें, तो आप मेरे को कमेंट बताना आपको एडिटेड लग रहा है या ओरिजिनल लग रहा है। लेकिन दोस्तों ये वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल चला है लास्ट कुछ दिन से, तो ऐसा बोला जा रहा है कि Free Fire India का शूट हो रहा है, नहीं तो कुछ कैरेक्टर का शूट है शायद से उनका, ऐसा भी बोला जा रहा है। बट इसके ऊपर में जो एक्चुअल अपडेट है वो आएंगे ना, मैं आपको ज़रूर बता दूंगा। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को अभी तक देख रहे हो और लाइक नहीं किया तो यार क्या कर रहे हो यार, कर दो। और हाँ दोस्तों, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं स्टेट वार फेयर्स कब होने वाला है। स्टेट वार्स के रॉकी भाई ने बोला था चार पाँच छः सात तारीख में होगा, लेकिन हुआ ही नहीं। शायद से कुछ इशू होगा, इसके ऊपर कुछ अपडेट आएंगे तो मैं बोल दूंगा। बाकी यार दोस्तों आज के लिए इतनी अपडेट्स थी, मिलते हैं नए वीडियो के साथ नए अपडेट्स के साथ। और गाइस कल या परसों शायद से नेक्स्ट वीडियो।